सबसे पहले हम बनाएंगे कॉर्न शेप, जो आइसक्रीम की तरह होता है। तो सबसे पहले तो हमने सिंपली क्या करना है कि एक ट्रायंगल बना लेना है और इन ट्रायंगल की तीनों साइड्स को हम आपस में इस तरह ज्वाइन कर देंगे और जो बिल्कुल लोअर साइड में जो ये लाइन है इस पर हम इस तरह ये कॉर्न का जो ऊपर का हिस्सा है वो बनाएंगे और इस तरह हमारा कॉर्न शेप अब रेडी हो गई है। और आगे हम बनाते हैं क्यूबॉइड शेप। ये एक बॉक्स की तरह दिखेगा हमें थ्री डी फॉर्म में। देखिए जिस तरह हम एक रेक्टेंगल बनाते हैं हमने उसी तरह एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेना है। और देखिए रेक्टेंगल हमारा बन गया है, चारों साइड्स हमने ज्वाइन कर दी हैं। और अब हमने क्या करना है, जिस साइज़ का हमने ऊपर बनाया था रेक्टेंगल, मेज़र कर लीजिए इसे, और उसी साइज़ का हमने इसके बिल्कुल सेंटर में हमने वही साइज़ का जो रेक्टेंगल है, सेम लेंथ और ब्रेड्थ, चौड़ाई लंबाई एकदम सेम होनी चाहिए। आप स्केल से मेज़र करके इस तरह उसी के सेंटर में हमने बना देना है। और अब क्या करना है, देखिए हमारे पास दो ये रेक्टेंगल आ गए हैं और इन चारों के कॉर्नर हम आपस में यूँ ज्वाइन कर देंगे, ऊपर वाला ऊपर के साथ, नीचे वाला नीचे के साथ। अभी देखिए हमारे पास पूरा थ्री डी शेप में ये क्यूबॉइड हमारे पास रेडी है। और आगे हम बनाएंगे, इसमें बनाते हुए मुझसे कैमरा बंद हो गया था तो ये आप देख लीजिए, इस तरह बना लीजिएगा। और आगे हम बनाएंगे friends cube shape. Cube shape भी बनाने के लिए हमने चारों साइड बिल्कुल इक्वल लेनी है। सो सबसे पहले तो हमने ये स्केयर ड्रॉ कर लेना है। मैं थ्री बाय थ्री सेंटीमीटर का यहाँ पे स्केयर जो है वो ड्रॉ कर रहा हूँ। और उसी के बिल्कुल सेंटर में हमने दोबारा फिर जिस तरह रेक्टेंगल में बनाया था सेम साइज़ का सेंटर में दोबारा एक और स्केयर इस तरह ड्रॉ कर लेना है। और फाइनल पार्ट है कि हमने इसके जो कॉर्नर्स हैं उसे हम यूँ आपस में ज्वाइन कर लेंगे। अपर वाला अपर साइड में आए ज्वाइन हो जाएगा और लोअर पॉइंट वाला जो पॉइंट है वो लोअर वाले में। देखिए पूरा एकदम हमारा क्यूब रेडी है। आगे आता है हमारे पास स्फेयर शेप, जो एक बॉल की तरह होता है। तो सबसे पहले तो हमने सिंपल एक सर्कल बना लेना है। आप किसी भी कंपास लेके बना सकते हैं या ग्लास लेके भी बना सकते हैं। और इसकी चारों साइड्स पे हमने इसे सेंटर में से हमने इस तरह चार साइड्स पे डिवाइड कर देना है और इस तरह हम इस पे लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब हमने क्या करना है, जो इस वाली लाइन से ऊपर वाला जो पॉइंट है उसे हम इस तरह यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। फ्री हैंड हम ड्रॉ कर रहे हैं यहाँ पे। और नीचे वाले पॉइंट से भी हम ऊपर की तरफ लेके आएंगे। अब देखिए जिस तरह एक ग्लोब, जिस तरह हम देखते हैं ग्लोब की पिक्चर, उस तरह की फॉर्म में ये हमें दिखना शुरू हो गया। ऊपर से भी हम थोड़ा इसे हैंड फ्री ड्रॉ करेंगे और इस तरह हम लाइंस मार के, अब देखिए हमारे पास ये पूरा जो है थ्री डी शेप में स्फेयर हमारे पास रेडी है। वो आगे आता है सिलेंडर। तो सबसे पहले हमने एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है और उसके बिल्कुल सेम लेंथ पे पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसके ऊपर वाला और जो नीचे वाला पॉइंट है हम उसे ज्वाइन कर देंगे आपस में। और ज्वाइन करने के बाद हमने क्या करना है, जिस तरह हमने पहले कोन के नीचे बनाया था उसका बेस, उसी तरह हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे और ऊपर की साइड, और इसी के सेम ऊपर वाले पोर्शन में भी हमने इस तरह ड्रॉ कर देना है। और अब हमने क्या करना है, एक लाइन हमने इसके बिल्कुल सेंटर में से पूरी क्रॉस करके एंड तक लेके जानी है। और इस तरह फ्रेंड्स ये हमारा सिलेंडर शेप भी रेडी है। और इस तरह आप अपना ये जो है थ्री डी shapes की drawing आप बना सकते हैं। बहुत इजी है ये बनाना। Thank you for watching our video friend.